हरे कृष्णा, राधे राधे। आशा करती हूँ सभी लोग बहुत अच्छे हैं और स्वस्थ है। दोस्तों, सभी लोगों का ठाकुर जी के इस परिवार पे स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि क्या लड्डू गोपाल खाली उपहार स्वरूप ही हमें मिलना चाहिए, यानी कि गिफ्ट में मिला हुआ लड्डू गोपाल की सेवा करना ही कि एक अच्छी बात है, खुद से खरीदना नहीं चाहिए। ये क्वेश्चन आज की नहीं, कई समय से मुझे ये क्वेश्चन अलग-अलग भक्तों के पास से आ रहा है। मैम, मुझे लड्डू गोपाल जी की सपना आता है, मुझे लड्डू गोपाल जी बहुत ही प्रिय है, मुझे उनकी सेवा करनी है, पर मुझे खरीद के नहीं करना है, मुझे किसी ने गिफ्ट नहीं किया, मैं कैसे सेवा करूं? तो सबसे पहले तो मैं यही एक पूछना चाहती हूँ आप सभी लोगों से कि लड्डू गोपाल जी की सेवा भक्ति का जो आपके मन में जो भाव आया है, यही तो ठाकुर जी की आशीर्वाद है। इसमें ठाकुर जी को खुद लाना और किसी के द्वारा आना, इससे क्या फ़र्क पड़ता है? ठाकुर जी को जब आपके घर में आना होता है तो किसी ना किसी रूप में, किसी ना किसी तरह से, कोई ना कोई कारण से आ ही जाते हैं। ठाकुर जी घर पे अगर बहुत लोग ये मानते हैं, लोगों ने तो यहाँ तक कहा है कि खरीद के जब ठाकुर जी की मूर्ति लेके आते हैं और उनकी प्राण प्रतिष्ठा करके उनकी सेवा करते हैं तो घर में बहुत ही दुख होता है, परेशानियाँ होती है। तो क्या ये सच है? हमें एक बात बताए, ठाकुर जी जब घर में आते हैं, छोटा सा लड्डू गोपाल जब घर पे आते हैं तो छठ लड्डू गोपाल तो एक बाल स्वरूप भगवान का रूप है, बहुत ही सौम्य रूप है। ये बाल स्वरूप भगवान का रूप हमारे घर पे आके क्या हमारे परेशानियों के कारण बन सकता है? जब हम भगवान जी को थोड़ा सा भी प्यार करते हैं, थोड़ा सा भी उनके केयर करते हैं, तो भगवान उससे कहीं ज़्यादा हमसे प्यार करते हैं। ठाकुर जी जब भी घर में आते हैं तो वो घर ही ठाकुर जी का बन जाता है और घर के सारे सदस्य उनके ही परिवार के सदस्य बन जाते हैं। और क्या ठाकुर जी अपने ही परिवार के लोगों के लिए दुख लेके आएंगे? कभी सोचना। बहुत समय ऐसा होता है कि कोई हमें लड्डू गोपाल जी गिफ्ट कर दिया, लेकिन बहुत समय ऐसा भी होता है कि कोई हमें लड्डू गोपाल जी गिफ्ट नहीं किया और हमें ठाकुर जी की सेवा करनी रहती है। ऐसे में हम खुद जाते हैं, मार्केट घूमते हैं, अलग-अलग मूर्तियाँ देखते हैं और उसमें से जो भी विग्रह हमें पसंद आता है वो हम घर पे लेके आते हैं, उनकी प्राण प्रतिष्ठा करते हैं, उनकी पंचामृत स्नान करवाते हैं, उनको पोशाक नहला के धुला के पोशाक पहनाते हैं और फिर उनकी भोग लगा के आरती करके स्थापना कर देते हैं।
इस तरह से ठाकुर जी की जब स्थापना हो जाती है घर में तो वो घर उनका बन जाता है। इतना छोटा सा प्यारा सा लड्डू गोपाल जी घर के सभी सदस्यों से बहुत बहुत ज़्यादा जुड़े हुए रहते हैं। कभी भी ठाकुर जी किसी की हाथ नहीं छोड़ते हैं। समय समय ऐसा होता है कि हमारी उनके ऊपर विश्वास चली जाती है। समय ना मिलने के कारण धीरे धीरे सेवा कम हो जाता है। ऐसे बहुत घरों में हुआ है, बहुत लोगों के साथ हुआ है। पर किसी वजह से ठाकुर जी ने हमारा हाथ कभी भी नहीं छोड़ा। कभी भी ध्यान करके देखना, ठाकुर जी ने हमारा हाथ कभी नहीं छोड़ा। तो ये ख्याल दिमाग से बिल्कुल भी निकाल देना चाहिए कि ठाकुर जी को खाली गिफ्ट में मिलना ही अच्छा होता है और ख़रीदारी करके लेके आके स्थापना करना ख़राब होता है। बाल स्वरूप भगवान जी कभी किसी के घर में गिफ्ट स्वरूप आए या आप खुद उनको लाए, वो घर पवित्र हो जाता है। ठाकुर जी की चरण पड़ते ही उस घर के सारे दुख वो हर लेते हैं। ऐसा मन में विश्वास लेके ठाकुर जी की सेवा शुरू करें, आपकी भगवान कल्याण करे और ऐसा गलत सोच बिल्कुल ना रखे। जिनकी सेवा करने जा रहे हैं, जिनको आराध्य मानते हैं, जिनसे इतनी प्यार करते हैं, जो घर के एक सदस्य हो गए हैं, उनके बारे में ऐसे ख्याल ना रखें। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे।